हेलो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अभिशेक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल हेल्पिंग अभी सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है काइंडली करके यहां पर सब्सक्राइब नीचे रेट बटन आप उसे क्लिक क कर लें और उसके क्लिक करने के बाद यहां पार आइकन बटन जो ग्रीन एरो पर दिखाया जा रहा है वह आपको बिलेगा आप उस पर क्लिक करके टिक करके ओके आप कर दें तो आपको डारेक्ट इमिल नोटिफिकिशन मिल जागा जब भी नया कोई वीडियो अपलोड तो आज मैं आपको बताऊंगा और आप प्लीज इसको अन तक देखे फॉलो करें ठीक है तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो भी अगर विंडो या पीसी लाप्टाव एरा जो भी यूज करते हैं तो मैं आज ना तो फोटोशॉप यूज करेंगा ना उसक पर पेंट खोलने के लिए आपको करना क्या है कि आप विंडो प्लस ऐस जो बettleन है वह आप क्लिक कर सकते है नहीं तो आप सीधा इस सर्ज में चले जाए और वहाँ पर आप पेंट सर्च कर ले एक जैसे आपका पेंट खुलता है आप उसके क्लिक कर ले तो अभी आपको द तो आप जैसे resize पे आप क्लिक करोगे, मैं फिर से यहां दिखाता हूँ, यहां पर आप देख रहो resize का, आपको यहां resize कर लेना, ठीक है, resize करने के बाद आपको क्या करना है, आप जो यहां पर maintain ratio, aspect ratios देख रहे हैं, आप इसको un-tick है, तो आप इसे tick कर ले, ठीक है, इससे क्य वर्टिकल पे जाते है, तो आपको horizontal का जो है, उसको 1280 यानि की 1280 रखना है, ठीक है, और vertical का जो है, वह आपको 720 रखना है, उसके बाद आप उसे ok कर ले, ठीक है, ok करके आप उसे save कर ले, जहां पर चाते हैं, आप अपने desktop पे save कर ले, ठीक है, तो already मैंने जैसे यहां पर इसको save कर लिया तो यह हमारा जो template type का बन गया कि मैं जब भी अब नया अपना custom thumbnail बनाऊँगा इसी पर बनाऊँगा ठीक है अगर आप चाहते हैं तो इसमें आप अपना photo भी लगा सकते हैं तो पहले मैं इसे कोलता हूँ जो मैंने अभी इसको save किया था ठीक है तो यह ऐसे न आपको प्रॉलम होगी तो आपको इसमें करना है कि यह 100% है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यह 50% हो जाएगा इससे आपके ratio में कोई change नहीं होगा आप नीचे देख सकते हैं यह 1280720 pixel ही रहेगा सिर्फ आपका क्या है कि वह zoom by half हो जाता है ठीक है अब क्या करना है कि आप च क्या किया है यहां पर इसे मैं open कर लेता हूं जैसे edit किया या open कर लिया फिर मैंने क्या किया एक photo अपना लगा के यहां पर save करके रखाया है ठीक है यहां मैं सबसे बढ़ी हां बताता हूं से मैं save नहीं करता हूं आपको आ जाने है अपने ब्रॉजर पर ठीक है जैसे आप ब्रॉजर पर आओगे तो यहां पर आपको लिखना है पिक मंकी मैं इसी में बता रहा हूं मैं भी हो सकता आपको sign up करने के लिए करेंगा तो आपको एक मिनट से ज्यादा नहीं लिए sign up करने के पाद आपको यहां पर यह option आएगा edit का आएगा चाहिए computer क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर option मिलेगा कि कहां सब्सक्राइब अपने template को लेना चाहते हैं तो ठीक है तो हम लोग ने जो save करके रखाए 1280 into 720 का तो मैं इसे लेना चाहता हूं मैं यह जैसे अपना photo वाला लिए हूं तो मैं इसे को ले लेता हूं ठीक है जैसे आप इसे लेंगे तो यह pig monkey में क्या हो जागा open हो जाएगा ठीक है जैसे यह open होता है तो आपको इसके बात क्या करना है इसमें आपको माल लीजिए आप इसे यूज नहीं करेंगे क्योंकि यह paid feature है आपको इसके लिए पैसे देने पड़ेंगे ठीक है जो इस पर लिख है बिना उसके crown का आप उसे pick कर सकते हैं तो उसके बाद क्या करना है आप जैसे text पर किए add text आपको करना है जैसे आप add text कर रहे है तो यहाँ पर आपको option आ जा रहा है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं माल यह आपको custom thumbnail बनाना है तो आप यहाँ लिख सकते है how to create custom thumbnail ठीक है इसे मैं side कर देता हूँ आप चाहे तो यहाँ से जो fonts है वो choose कर सकते हैं उसके बाद आप यहाँ से अपना जो है size भी आप यहाँ से बड़ा घटा सकते हैं और आप चाहे तो बोल्ड भी कर सकते हैं इनको और फिर और जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपको देखेंगे कि यह जो arrow बन रहा है इससे आप क्या करते हैं stretch कर सकते हैं ठीक आप स्टेज कर लेंगे आप अपने हिसाब से आप जैसे में चाहें आप उसको यहां से adjust कर लें और adjust करने के बाद अगर आपको लगता है कि आप इसे मिड में रखना चाहते हैं तो आपका कुछ ऐसा दिखेगा ठीक है और फिर आपको यह थोड़ा छोटा है आप चाहें तो कि मैं इसे थोड़ा कि अध्यस्ट करके उपर कर लेता हूं और फिर थोड़ा इसे मैं extend कर देता हूं ठीक है कि आपका जो यह थमनेल है वह सब को अच्छड से दिखेगा है अब जैसे यह कर लिया अब चाहे तो आप इसमें चाहे तो आप कलर जो है आप डुलीव डाल सकते हैं और यहां से आप सेलेक्ट सकते हैं ग्रीन सेलेक्ट कर सकते हैं जैसा thumbnail चाहें यहां तो फिर एक color है आप ऐसा create कर सकते हैं तो इससे क्या है कि आपका जो text है वो काफी बड़ा दिखेगा ठीक है जैसा यह दिख रहा है और मैं से cut करता हूं उसके बाद यहां पर एक save option आता है आपका खुझाने के बाद आप save option में जाएंगे ठीक है save option में अफे save to my computer यहां पर करेंगे तो आप यहां पर नाम लिख दे कस्टम थमनेल करेंगे डेक्स्टॉप पर सेव करेंगे तो यह हमारा क्या हो जाएगा सेव हो जागा अब हम लोग देखते हैं जो हमने यहां पर कस्टम थमनेल बनाया था यह अल्रेडिक सेव हो चुका है और यह हमारा रेडी है अपलोड करने के लिए यूट्यूब पर डारेक्ट अपलोड कर सकते हैं तो मैं चाहता हूं आपको एक और पिकमंकी खोल लेता हूं ठीक है मैंने कल्ची जो बनाया था उस पर मैं बताता हूं मैं गयसे एकजम्पेल के तौर पर लेता हूं यहां पर यहां पर इसको अगर किया है तो इसे मैं यहां खोल लेता हूं ठीक है यह मेरा फोटो और मैं चाहता हूं उसमें कि मैं यहां पर कुछ टेक्स्ट एड कर लूँ ठीक है तो टेक्स्ट एड के लिए मैं यहां टेक्स अल्रेडे लिखके रखा है जैसे मैं कॉपी कर लेता हूं कॉपी करने के बाद फिर मैं टेक् करता हूँ टेक्स्ट को कि इसे मैं चाहता हूँ थोड़ा सा कि बढ़ा कर लूँ स्ट्रेच करना है से मुझे थोड़ा कि ठीक है अगे थोड़ा और स्ट्रेच कर लेते हैं तो यह बहतर दिखेगा और आप जो कलर अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं जो आपको बैटर लगता है यह दिखने में चाहता जो बहतर लगेगा वही आप चूज़ करें तो इस कंडिशन में मैं कि छोड़ेता हूं वाइट चूज़ कर लेता हूं तो वाइट में चूज़ कर लेता हूं ज्यादा ठीक दिखेगा ठीक है चुकि यह बैक्राइट में पर डिपेंड करता हूं और फिर मैं ऐसे सेव कर लेता हूं कि यह मेरा यहाँ पर मैं नाम रख लेता हूं और वीज, पेपर, देक्स्टॉप पर मैं सेव कर लिया, और ये हमारा custom thumbnail जो है, वो अलरड़ी create हो चुका है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर मेरा create हो चुका है, तो ये था simple तरीका, कैसे आप custom thumbnail और चाये तो pen से direct भी बना सकते हैं, जैसा मैंने बताया, और सबसे important है, आप इसके size को fix कर ले, जैसे मैंने बताया था, stepwise, और उसके बाद आप pick monkey में जाके direct, वहाँ पर text add कर सकते हैं, text को बड़ा कर सकते हैं, color add कर सकते हैं, और ये थोड़ होगा, ठीक है, पहले मैं ऐसा नहीं करता था, अब मैं ऐसा start किया हूँ करना, तो सोचा मैं आपके साथ share कर लेता हूँ, I hope आपको वीडियो पसंद लगा, फिरसे मैं बोल रहा हूँ कि आप उसे like करे, comment करे, subscribe, अभी कभी करे, rate button, उसके बाद bill button icon है, आप उसे click करके, आप आपको diet email information मिल जाएगा, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मैं आता हूँ, जल नए वीडियो के साथ, धन्यवाद,